चेड़ खानी के दौरान हुए विवाद में पांच घायल सबी घायलों को लाया गया सिविल अस्पिताल जहां चल रहा उपचार मौगंज थाना के पटेहरी में सराब के नसे में आरोपियों ने एक महिला के साथ चेड़ खानी कर दी इसी बात को लेकर महिला के परिजनों और आरोपियों के बीच बिवाद हो गया जिसमें दीपक साकेद, वैदिनाद साकेद, रामबती साकेद, नीरच साकेद, गात्री साकेद घाल हो गये परिजनों द्वारा घायलों को उपचार के लिए सिविल अस्पिताल मौगंच में भर्दी कराया गया है पुलिस ने घायलों की रिपोर्ट पर मौती लाल प्रजापती, दिनेज प्रजापती, पुस्पेंड प्रजापती, सही चार अन्य आरोपियों के उपर मामला कायम किया है बताया जाता है कि पटेहरी में ब्रिज मोहन साकेद, शराब बेचने का कारे करता है वहीं आरोपी सराप पी रहा था, तब ही बगल वाले घर की महला नृत्तिक ख्रियाग के लिए घर से बाहर निकली तो सराप के नसे में आरोपीयों ने छेड़ खाने शुरू कर दी, महला हला गोहर मचाई, तो परिजन भी मौके पर आ गय, इसके बाद आरोपीयों निलाठी रोड से हमला कर सभी को घाल कर दिया, घाल दी पक साकेट ने आरोप लगाया कि मारपीट के दोरान ही मैं अपना ट्रक लेकर आ गया, और बीच बचाओ करने दोरा तो आरोपीयों ने पच्चास हचार रुपे भी छीन लिया, जबकि पुलिस ने लूट का मामला दर्श नह जब बाहर अंदर से निकलें एक जारभ जेरा एक नम्मर करने के लिए, ओ लोग लाठी लेकर खड़े थे दुआरे में, बोले कहां गयां, कहां गयां, कहां गयां, मैरे घर पर कोई नहीं, तो लोग हमारे इस छेड़ खानी करने लगे, मैरे सर पर एक लाठी मारभ थे, द चार आदमी खायल हुए, विबाद क्या था? विबाद सार हम कुछ नहीं जानका है, विबाद हो इसान मरे आगे कुछ विबाद नहीं हुआ उसके साथ, ये सब गामे के हैं आरूपी, क्या रिपोर्ट हो गई है थाने में, जी सार, गटना कहां किये, घटना हम तो गाड़ खड़ी घर के रोड पर से, आए घर पर लेकर हमारे पीता जी को मार रहे थे, गिरा के लाठी से, हम गये शोड़ा रहे थे, हम को भी मारने लगे है, मेरे पास पचाजार रूपे था, वो भी शोड़ा जी हम बंबे से आए थे गाड़ी लेके, अच्छा ट्रक डाइगर है हाँ, मेरा पैसा भी ले ले, गाड़ी अभी तक मेरे घर के पास खड़ी है रोड में, अच्छा रूपी कौन है, अरूपी है, मोतिलाल रजापत और उनके तीन बेटे हैं, अच्छा, उनके साथ और जगड़े के कारण क्या था, जगड़े कारण दे कि हम आए घर पर तो मार ने लेगें, इसके बाद मार के बाग जाएं